भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की दशमी तिथि को तेजा दशमी का पर्व मनाया जाता है। तेजाजी महाराज राजस्थान और मध्य प्रदेश के स्थानीय देवता माने जाते हैं। कहते हैं कि जो तेजा दशमी पर तेजाजी महाराज की पूजा करता है उसे कभी भी सर्प भय नहीं रहता।
रामदेव पीर का जन्म 14वीं शताब्दी के मध्य में हुआ था। उन्हें इतिहास में एक बुद्धिमान और न्यायप्रिय शासक के रूप में माना जाता है, जो लोगों की समानता में विश्वास करता था, चाहे उनकी उत्पत्ति, सामाजिक स्थिति या धन कुछ भी हो। अपने अपेक्षाकृत छोटे जीवन के बावजूद 37 साल की उम्र में उन्होंने समाधि प्राप्त की। बेटमा में भी तेजा दशमी पर नगर के राजबाड़ा स्थित सत्यवीर तेजाजी मंदिर पर सुबह से ही भक्तों की भीड़ बनी रही। भक्तों ने अपने समय अनुसार मंदिर में पहुंचकर तेजाजी महाराज को नारियल, अगरबत्ती व पूजन सामग्री अर्पित की। नगर में कई स्थानों से मंदिर में भक्तों ने पैदल यात्रा कर तेजाजी मंदिर में निशाना चढ़ाए। भक्त अपनी मनोकामना पूर्ण होने पर मंदिर में पैदल यात्रा कर यह निशान चढ़ाते हैं। दशमी के एक दिन पूर्व संध्या पर रात को भजन कीर्तन का भी आयोजन मंदिर में किया गया। तेजा दशमी के दिन वीर तेजाजी महाराज के भक्त बहुत ही जोश और उत्साह के साथ तेजा दशमी का पर्व मनाते हैं। तेजा दशमी के दिन जगह जगह पर वीर तेजाजी महाराज के मंदिरों में पूजा अर्चना की जाती है और बहुत भारी भीड़ रहती है। बेटमा इंदौर से राजेंद्र सूर्यवंशी की रिपोर्ट।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल SW24 news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।